दोस्तों, आज के video main hame देखने वाले कि सब मीटर का बिल किस तरह से निकाला जाता है, ठीक है। तो ये सब मीटर है और यह है मेन मीटर, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि कौन सा मेन मीटर है, कौन सा सब मीटर है, ठीक है। तो इसका कैलकुलेशन किस तरह से होता है, बहुत सारे लोगों के मन में डाउट है कि इसका बिल किस तरह से निकाला जाता है, ठीक है। तो इस video main hame इसको सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या करना है, जो मेन मीटर इसकी रीडिंग यहाँ पे क्या शो कर रहा है, 691, ठीक है। तो इसको आपको यहाँ पे नोट डाउन करके लेना है। उसके बाद क्या करेंगे, जो हमारा सब मीटर है उसकी भी यहाँ पे रीडिंग कितनी शो कर रहा है, 158 यूनिट, ठीक है। इसको भी आपको यहाँ पे नोट डाउन करके लेना है, ठीक है। नोट डाउन करने के बाद हम इसका कैलकुलेशन करेंगे। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे लिखा है ओनर और यहाँ पे रेंटर, ठीक है। ओनर मतलब मालिक, ठीक है, उसका होता है मेन मीटर और रेंटर का होता है सब मीटर। ये बात आपको मालूम ही रहेगी। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमारे प्रेजेंट यूनिट है या रीडिंग है उसको हमें यहाँ पे लिख लेना है, ठीक है। जो मेन मीटर था उसका रीडिंग यहाँ पे 691 यूनिट, ठीक है। तो इसको हमने यहाँ पे लिख दिया। अब इसके बाद क्या करना है, जो सब मीटर है उसके भी यहाँ पे जो प्रेजेंट यूनिट या रीडिंग है उसको भी आपको यहाँ पे नोट डाउन करके लेना है, 150 यूनिट, ठीक है। तो इसको हमने यहाँ पे लिख दिया। उसके बाद क्या करना है कि लास्ट मंथ की जो हमारी रीडिंग है ये हमें पता होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे लास्ट मंथ की जो रीडिंग थी वो थी यहाँ पे 600 यूनिट, ठीक है। तो इसको भी हमने यहाँ पे लिख दिया है। उसके बाद जो सब मीटर है उसकी भी लास्ट मंथ की जो रीडिंग है वो भी हमें मालूम होनी चाहिए या हमें उसको नोट डाउन करके रखना चाहिए। तो वो यहाँ पे थी 130 यूनिट, ठीक है। तो इसको भी हमने यहाँ पे लिख दिया है। उसके बाद क्या करेंगे अभी, तो सबसे पहले जो रेंटर है उसका निकाल के लेंगे। तो 158 में से हम यहाँ पे 130 को माइनस कर देंगे, तो यहाँ पे रेंटर ने कितना यूज़ किया इस महीने में, यहाँ में यहाँ पे निकल के आ जाएगा। तो इसका कैलकुलेशन करते हैं, तो कैलकुलेशन करने को यहाँ पे मिलता है 28 यूनिट, ठीक है। तो यहाँ पे रेंटर ने इस महीने में 28 यूनिट यहाँ पे यूज़ की है। इस तरह से अब इसको निकाला जाता है, बहुत ही आसान है, ठीक है। अभी ओनर को यहाँ पे इसका बिल देना पड़ेगा रेंटर को। तो यहाँ पे 28 यूनिट को हम यहाँ पे किस तरह से या कितने रुपए से मल्टीप्लाई करेंगे, तो हर एरिया में या हर, अ, स्टेट में अलग हो सकता है। तो यहाँ पे हमारे यहाँ पे टेन रुपीज़ पर यूनिट से रेंटर के पास से लिया जाता है, ठीक है। कितना, टेन रुपीज़ पर यूनिट के हिसाब से। तो यहाँ पे कैलकुलेशन करते हैं, 28 यूनिट मल्टीप्लाई 10 करेंगे तो यहाँ पे इसका कैलकुलेशन करेंगे तो यहाँ पे निकल के आता है 280 रुपये रेंटर को ओनर को देने पड़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने निकल लिया। तो इतना आसान कैलकुलेशन है, तो इस तरह से आप इसका कैलकुलेशन कर सकते हैं, ठीक है। अभी ओनर का भी निकालना पड़ेगा कि ओनर ने भी यहाँ पे कितने यूनिट यूज़ किए हैं। तो यहाँ पे काम करते हैं, तो सबसे पहले यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, 691 में से हम माइनस करेंगे 600, ठीक है। तो यहाँ पे ये कैलकुलेशन कर लेते हैं जल्दी से। तो कैलकुलेशन करने के बाद यहाँ पे हमको मिल रहा है 91 यूनिट, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये 91 यूनिट है, ये पूरा का पूरा ओनर ने यूज़ नहीं किया है, इसमें से हम 28 को माइनस कर देंगे, जो यहाँ पे निकलेंगे तो वो फिर वहाँ पे ओनर ने यूज़ किया, इस तरह से अब इसको निकाला जाता है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपका ज़्यादा नॉलेज आपको इसमें मिलने वाला है। तो एक काम करते हैं कि 28 को हम क्या करेंगे, 91 में से माइनस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ओनर का भी यहाँ पे निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पे काम करते हैं, Ninety one minus twenty eight unit, ठीक है। तो इसका कैलकुलेशन कर लेते हैं जल्दी से। कैलकुलेशन करने के बाद यहाँ पे निकल के आ रहा है,
तो यहाँ पे निकल के आ रहा है सिक्सटी थ्री यूनिट यहाँ पे इस महीने में मालिक ने यूज़ किया है, ठीक है। बहुत ही आसान है, इस तरह से आप मालूम कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, जब इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड का बिल आता है तो किस तरह से बनता है या कितना बन सकता है उसका हम यहाँ पे आपको कैलकुलेशन करके बताने वाले। तो सबसे जो बिल में जो पहला जो चार्ज होता है वो होता है फिक्स चार्जेस, ठीक है। तो गवर्नमेंट अपने पास से कुछ चार्ज लेती है या उसको बोलते हैं मीटर का रेंट, ठीक है, हर महीने का। तो यहाँ पे हमारे यहाँ पे है एक सौ पंद्रह रुपये हर महीने के लिए हमें यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड को देना पड़ता है। तो यहाँ पे इसको लिख दिया। उसके बाद इस महीने में हमने कितने यूनिट कंज्यूम किए हैं उसका भी बिल हमें यहाँ पे देना पड़ता है गवर्नमेंट को, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लिख दिया इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस, ठीक है। इस महीने में हमने यहाँ पे यूज़ किए नाइन्टी वन यूनिट, ठीक है। तो हमारे यहाँ पे पहले हंड्रेड यूनिट के लिए जो चार्ज लगता है वो लगता है three point three six rupees, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, पहले लिखेंगे ninety one, ninety one unit इस महीने में हमने यूज़ किए। तो यहाँ पे लिखते हैं नाइन्टी वन, मल्टीप्लाई करेंगे हम थ्री पॉइंट थ्री सिक्स, ठीक है। पहले हंड्रेड यूनिट के लिए यहाँ पे ये चार्जेस है, तो यहाँ पे लिख दिया। तो इसका कैलकुलेशन करते हैं फटक से। तो यहाँ पे कैलकुलेशन करने के बाद यहाँ पे मिल रहा है three hundred five point seven six rupees यहाँ पे हमें इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड को देना पड़ेगा। इसके बाद जो चार्जेस आता है उसको बोलते हैं ट्रांसमिशन चार्जेस। तो इसको भी हम यहाँ पे कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लिखेंगे नाइन्टी वन यूनिट मल्टीप्लाई करेंगे, ये होता है one point three five rupees, ठीक है। तो इसको लिख दिया, इसका भी यहाँ पे कैलकुलेशन कर लेते हैं जल्दी से। तो कैलकुलेशन करने के बाद यहाँ पे मिल रहा है one twenty two point eight five, तो इसको भी हमने यहाँ पे नोट डाउन कर लिया, ठीक है। उसके बाद जो चार्जेस होता है उसको बोलते हैं फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस। तो हमारे कितने यूनिट है, नाइन्टी वन यूनिट यहाँ पे लिख दिए। मल्टीप्लाई करेंगे हम zero point six five zero से इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिख दिया, इसका यहाँ पे कैलकुलेशन कर लेते जल्दी से। और कैलकुलेशन करने के बाद हमको यहाँ पे मिल रहा है fifty nine point one five, ठीक है। तो इसको भी हमने यहाँ पे लिख दिया। अभी क्या करते हैं, सबसे पहले क्या करेंगे, सबका एडिशन कर लेंगे। तो टोटल करना पड़ेगा सबका। तो यहाँ पे लिखते हैं वन हंड्रेड फिफ्टीन, ये हमारा फिक्स चार्ज है, इसको लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे हम लिखेंगे इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस, तो यहाँ पे आ रहे हैं three hundred five point seven six rupees, इसको भी लिख दिया। उसके बाद हम यहाँ पे लिखेंगे transmission charges one hundred twenty two point eighty five, इसको भी लिख दिया, ठीक है। और सबसे आखिर में जो हमारा आता है फ्यूल एडजस्टमेंट चार्ज, तो ये फिफ्टी नाइन पॉइंट फिफ्टीन, ठीक है। तो इसको भी हमने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। अब ये लिखने के बाद क्या करेंगे, सबका एडिशन कर लेंगे फटक से। और एडिशन करने के बाद हमको एक अमाउंट मिल जाएंगी। टोटल अमाउंट कितनी आती है इसकी, यहाँ पे six hundred two point seven six rupees यहाँ पे आई है। तो इसके ऊपर हमें यहाँ पे क्या निकालना है, टैक्स निकालना है। गवर्नमेंट को टैक्स भी देना पड़ता है और वो होता है सिक्सटीन परसेंट, ठीक है। तो हम यहाँ पे निकाल लेते हैं टैक्स। सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, six hundred two point seven six इसको मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटीन से और उसको डिवाइड करेंगे हम हंड्रेड से। तो यहाँ पे हमारा सिक्सटीन परसेंट के हिसाब से यहाँ पे निकल के आ जाएगा। तो इसका यहाँ पे कैलकुलेशन करने के बाद यहाँ पे मिल रहा है ninety six point four four, ठीक है। तो यहाँ पे इतना निकल के आ चुका है। अभी क्या करेंगे, अभी सबका यहाँ पे टोटल करना पड़ेगा वापस से। तो यहाँ पे टोटल लिखते हैं और यहाँ पे लिखेंगे Six hundred two point seven six plus ninety six point four four. तो इसका हम यहाँ पे एडिशन कर लेते हैं जल्दी से, और एडिशन करने के बाद यहाँ पे हमको टोटल अमाउंट यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे हमको टोटल अमाउंट मिल रहा है six hundred ninety nine point two. तो इसका मतलब क्या हो गया, तो यहाँ पे इसको हम राउंड ऑफ करेंगे तो यहाँ पे मिलता है सेवन हंड्रेड, ठीक है। तो यहाँ पे इतना बिल हमें यहाँ पे टोटल आ जाएगा इस नाइन्टी वन यूनिट का, ठीक है। तो इस तरह से कैलकुलेशन होती है, बहुत ही आसान है, ठीक है। हम क्या करेंगे, सेवन हंड्रेड में से हम क्या करेंगे, जो रेंटर का बिल कितना है हमारा टू एटी रुपीज़ है, इसको हम यहाँ पे माइनस करेंगे। तो माइनस करने के बाद जो भी हमारे यहाँ पे बचेगा उतना बिल किसका होगा, जो ओनर है उसको उतना पेड करवाना पड़ेगा, ठीक है। तो ओनर को यहाँ पे बिल कितना आया, चार सौ बीस रुपये उसको भरना ही पड़ेगा खाली, ठीक है। तो टोटल मिला के बिल है सेवन हंड्रेड, उसमें से ओनर का चार सौ बीस और जो रेंटर है उसका दो सौ अस्सी। तो इस तरह से कैलकुलेशन है, बहुत ही आसान है। अगर आपके मन में कुछ भी डाउट है, कुछ भी आपको समझ में नहीं आया है तो कमेंट लिख देना, उसका आंसर ज़रूर देने की कोशिश करेंगे। तो जो हमारा रेंटर होता है उसको भी कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है यहाँ पे, उसका जो प्रेजेंट यूनिट कितने उसको आपको यहाँ पे लिख के लेना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद जो आपकी लास्ट मंथ की यूनिट होती है उसको भी आपको लिखने लिख के रखना पड़ता है, ताकि ये सब चीज़ें आप मेंटेन करोगे तो भी आपको यहाँ पे समझ में आ जाएगा कि आपको हर महीने कितना बिल आ रहा है। तो इसका कैलकुलेशन भी आप आसान तरीके से कर पाओगे। और जो आपका ओनर है वो आपको कितने रुपए से यूनिट पर चार्ज कर रहा है वो भी आपको मालूम होना चाहिए। तो इन सभी चीज़ों को आप ध्यान में रखो तो आपको बिल सही से आएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।